आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल वर्च्वस में मैं दुरुधन का फॉर्मर एस्बीए एप्डेट लिख रहा है एक थोड़ा साथ डीटेल डिसकेशन हम करेंगे सिर्फ एक अपडेट नहीं है एस्बीए प्यों का इंटर्व्यू का लिए लिंक एक्टिवीट कर दिया गया है जैसे कि आप देख सकते हैं अपने स्क्रिंग पे ऑफिशल साइट पे जाके जो इस साल का इस्बीए प्यों का रिकूटमेंट है उसके अंडर आपको ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड इंटर डिफरेंट डिफरेंट जो सर्कल्स रहते हैं इस भी है कि उनकी प्रिफरेंस आपको भरनी है एस फार आइस आइम कंसरूंड कितने यहां पर आप प्रिफरेंस भर देंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा राउंड अबॉट ग्यारा प्रिफरेंस शायद आपको भरने का option दिया जाएगा तो वो आप अपने circle से हैं यह सर्कल्स है जहां पर आप जोड की लिवे प्रिफरेंस डाल रहें कि जहां पर जब आपको जॉब दिया जाए तो इस circle की लिए आप चाहते हैं तो यह आप भर देंगे इसके इलावा आपसे एक और च साइन्स आप लोगों के लिए नहीं है आप लोगों को इंजिनिरिंग सेलेक्ट करना और बाकि और भी ऑप्शन से जैसे आर्ट, साइन्स, कॉमर्स, अग्रिकल्चर, मेडिकल, मैनेजमेंट, जनरलिजम, लॉब बीए, बीसी ए और एक अधर्स का भी ऑप्शन अगर इन में स सामने, तो स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, नॉर्मल डिटेल्स है कि इंटर्व्यू डेट, सेंटर, पैलन नमबर यह सारे इंटर्व्यू कॉल लेटर में आपको मिल जाएंगे, तो यहां पर आप ढालेंगे आदार नमबर, यह आपको फिल नहीं करना है, देन हम आ इंटर्वाइब जाएंगे, तो बरना है, नहीं तो खाली चोड़ना है, यहां पर ऐसे स्ट, OBC, EWS जनरल दे रखा है, मिस आप करेंगे, इसके लब अगर आप फिजिकली चैलेंगे तो अपनी चैलेंगे आप यहां पर फिल करेंगे, और फिजिकली चैलेंगे के लिए ड मुझा कुध सब силь ăn हैंगे, तो उसका भी डिशूर्ज सब और ऑर लेंग्विज का भी अगर आप, और लेंगविजars का भी आप लुआजी रखते हैं यहां पूल है कि सिर्फ बॉलते हैं लिखते हैं यहां पड़ते हैं और इससे रिले टेनव्यश्न पास्ट है liquids आपि मे यह बहुत important certificate रहता है जरना आपकी graduation आ जाती है semester wise यहाँ पर आपसे month of passing total marks, marks obtained और percentages पूछ रखे हैं percentage कैसे निकाले जाते हैं हर colleges के different system होते हैं और उसको convert कैसे किया जाता है उसके according आप यहाँ पर percentage लिख देंगे post graduation अगर आपने कर रहा है तो इसको mention करेंगे नहीं तो इसको खाली छोड़ेंगे यहाँ पर name and address of the employer यहाँ पर आपको name address रखना है ठीक है अगर banking में कोई qualification special या training ले रहे हैं तो इसका mention करेंगे नहीं यहाँ तो इसको खाली छोड़ेंगे particular sports and other extracurricular activities in which you have participated credits and destrictions mentioned. अब यहाँ पर अगर आपने किसी sports या फिर curricular activities में participate किया है तो इसको mention कीजेगा college or school time पर साथ साथ आप credits भी डालिएगा कि इस में इस competition के इसमें मैंने वैसे participate किया था अब याद रखिएगा इन सब के आपके पास documents भी होना जरूरी है hobbies and other interests यहाँ पर आप mention कर देंगे present address, permanent address, complete details यहाँ पर आप देंगे अब 15 points important है अच्छे से सुनिएगा particulars of place we have resided for more than one year during last five years अब आज से पिछले 5 साल तक अगर आप किसी भी place में एक साल से एक साल से जाद रहे हैं तो वो भी आप यहाँ पर detail में mention करेंगे अब बाकी certain वो अगर आपके against कोई case है या case pending है उसके बारे में किसी service या किसी government job से आपको निकाला गया है तो उसके बारे में mention किया जाएगा अगर आप करणटी particulars of any case of disciplinary action ठीके यह से related है हाँ जो 20th point है वो बहुत important point रहता है doubtful point रहता है particulars of character certificates अब आपको दो character certificate लेने है वो आप अपने last education यानि अपने college से ले सकते हैं present employer से ले सकते हैं या respectable referees respectable referees क्या है ऐसा कीजिएगा देखो मैंने क्या किया था मेरे जो पडोसी थी काफी time से मतलब जब मैंने interview देने गया था तो काफी time हो चुका था और जो मेरे दोनों पडोसी थे उन्हीं से को मैंने respectable referee बना के अपने पडोसी की तरह ले लिजे क्योंकि उनके पास बाद में bank की तरफ से letter आएगा और उनके उनको return करने की ज़रूत पड़ेगी एक confirmation देने की ज़रूत पड़ेगी तो वही सेलेक्ट कीजेगा वही address वही लोग सेलेक्ट कीजेगा जो respond कर सके जिनसे आपका direct contact रहे हमेशा तो मेरे जो दोनों नेबर से उनसे मेरी अच्छी बात ची थी फैमली के अच्छी बात ची थी और luckily मेरे लिए ये था कि उनमें से एक नेबर banking sector में already bank में काम कर रहे थे although SBA में ही काम कर रहे थे मेरे लिए काफी फाइदे मंद रा गेजटेट ओफिसर जो चाहिए था वो भी वहां से मिल गया plus respectable referees में भी आ गया ठीक है ठीक है ठीक है देन फाइनल आपका signature है दिनांक ठीक है ठीक है ठीक है ये सारी चीज़े तो बात में बनने वाली है यह आ जाते हैं यह important part identity certificate to be issued by the gadgeted officer of state slash central government MLA MLCMP branch head of state bank of India और a nationalized bank यहां से आपको seal और उनके signature के साथ उनका address लेना पड़ेगा place date यह सारी चीज़े तो standard है तो यह आपको लेना बहुत ज़रूरी है यह आपके लिए important है अब यह बाकी का सर्टिफिकेट के format आरे central format रहेगा ध्यान रखेगा update करके लेकर जाहिए गा जो भी आप format सब्मिट करें चाहिए सब्मिट करना है अब list of documents to be submitted on the day of interview this is the most important part matriculation slash 10th standard or equivalent certificate indicating date of a 10th certificate का ज़रूरत परेगा क्योंकि वो proof of age रहेगा आप लोगों के लिए देन इसके बाद where the date of is not available in certificate यह important नहीं है हमारे लिए यह important है कि आपके पास 10th का certificate वो mark sheet हो certificate और जिसमें भी मतलब जो भी आप 10th से related लिखते जाए जाहे वो living certificate हो जाहे वो mark sheet हो जो भी चीज़े रहे उसमें date of birth आपका mention रहना चाहिए 10th की mark sheet यह 10th का documentation आपका passing documentation इसलिए चीए जिससे कि वहाँ पर date of proof जो है जो proof of age है वो verify किया जा सके तो वहाँ पर date of birth mentioned बहुत important है ठीक है अब second point है degree slash diploma certificate along with mark sheets pertaining to all academic years as proof of educational qualification claim in the absence of degree slash diploma certificate provisional certificate along with mark sheet pertaining to अब यह बहुत important है कुछ लोग बोलते हैं कि सर्फ mark sheet ले जाए तो चल जाएगा या फिर सिर्फ provisional certificate ले जाए तो चल जाएगा या फिर सिर्फ passing जो हमारी जो certificate final certificate जो मिलता है degree मिलती है वो ले जाए तो चल जाएगा नहीं रही अगर आपके पास final degree नहीं है that's fine आप provisional certificate लेके जा सकते हैं आजकल तो online भी अविलेबल रहता है काफी colleges social distancing के चलते वे online भी अविल कर रहे हैं काफी students को तो वो आप ले सकते हैं उसके साथ आपको सारे mark sheets जाए mark sheets आप निकाल के लिए कर जाएंगे वो भी आजकल online facility मिल चुके अगर आप physically जाके यह चीज टे नहीं कर सकते क्योंकि time हमारे पास कम है क्योंकि interview dates के अगर बात करें दो से 7 March के बीच में सारे इंट्रिव्य शाय तक complete हो जाएंगे जहां तक मुझे students ने बताया है तो 2nd से 7th March already भी स्वरवरी हो चुके है तो इस पर already काम करना हमें start करना है कल तो संडे online जो प्रोसेस में भी शायद हो सके Monday से हमें इस पर काम करना start करना है अच्छे से सारे documents ठीक है तो आपको degree है मैं suggest करूंगा identity certificate में वहाँ पर gadgeted officer से आपको एक तरह से वो character certificate तो मिली जाएगा आप दो certificates character आप लीजे वहां से लेंगे college से ले लीजे आपका जो last attended बहुत अराम से मिल जाएगा काफी लोगों ने तो already जो कुछ means जो कुछ interviews दे चुके उसके लिए already ले चुके है बाग ता certificate central government format इसके already हम बात कर चुके medical certificate by person with disability तो उनको medical certificate तो show करना पड़ेगा कि वो person with disability category में आते हैं तो उसके लिए show करना बहुत important है candidates claiming change in name after matriculation or marriage or remarriage or must etc. must submit the following documents अब आपके name में कहीं पर भी चेम है या कहीं पर भी कोई discrepancy है न तो आपको affidavit apply करना पड़ेगा ठीक है क्या लगाना पड़ेगा एक एक लगाना पड़ेगा the candidates in case of any description between the name recorded matriculation ठीके ठीके ठीक है में यह यह या फिर सर मैंने जो mention किया था उसमें थोड़ा सा जो फॉर्म भणा था और उसमें थोड़ा सा date में change है passing के तो यह जो discrepancy जैना वो affidavit आप apply करके क्या करना है and affidavit in original is required to be produced at the time of interview that both the name names in the both the city belong to one and same person तो इस तरह का mention जो भी discrepancy रहे तो ठीक है बाकी और कोई point शायद तक तो नहीं है list of enclosures देख लीजे क्या क्या चीज़े आपको in close करनी है अच्छे से देख लीजेगा पूरी की पूरी यह list आप जरूर चेक करके जाएए का यह आपको एक idea देदेगा कि मैंने अपने सारी चीज़ें cover कर लिए अब उपर याद रखिएगा जो list of documents है in original है original में तो लेके जाना ही जाना है साथ में दो copy कम से कम लेके जानी है मैंने क्या किया था मैं तीन copy लेकर गया था self-attested copies थी original का एक file अलग था और उसके साथ-साथ जो zerox copies थी तीन-तीन मैं copies वैसे तो दो copy से भी काम हो जाएगा पर और जो list of inclusions है इसको एक बार चेक करके ज़रूर जाएंगे जिससे कि अपने को आइडिया लग जाएगा कि यार अपने ने सारी चीजे रख लिए है कि नहीं रख लिए अब दो से साथ मार्च में आपका इंटर्वियो से रिगार्डिंग अल्रेडी sessions में अपलोड करूँ अभी कुछी दिर में एक और आराट भी प्यू का इंटर्वियो एक्स्पिरियेंस में शेयर करूँगा आगे SBA प्यू से रिलेटेट भी प्रिवियस एर इंटर्वियो पिछले साल इंटर्वियो एक्स् इंटर्वियो कोई टेंशन की बात नहीं है मस रहिए अच्छे से प्रिपेर कीजिए डॉक्यूमेंट्स को सबसे पहले तयार करके रखिए यह प्रायटी आपकी अब रहने चाहिए मुझे अपने डॉक्यूमेंट्स इंटर्वियो के प्रिपरेशन से भी ज्यादा इंट नहीं है मुझे अचे इंटर्वियो के त elaborता हम लिए मुझेए यह उेंट्वियो.